खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 News, आपके साथ मैं हूं प्रवीण। दिल्ली चुनाव के लिए नामांकन के आखिरी दिन मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पर्चा भर दिया है, लेकिन अरविंद केजरीवाल को लंबा इंतजार करना पड़ा क्योंकि जामनगर हाउस के RO ऑफिस में काफी भीड़ रही। मुख्यमंत्री के नामांकन में होती देर को लेकर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता भड़क गए। इतना ही नहीं, दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और सौरभ भारद्वाज ने इस पूरे मामले को लेकर BJP पर साजिश का आरोप लगाया। इस मामले पर उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा, BJP वालों चाहे जितनी साजिश कर लो, अरविंद केजरीवाल को ना तो नॉमिनेशन भरने से रोक पाओगे और ना ही तीसरी बार दिल्ली का मुख्यमंत्री बनने से। तुम्हारी साजिशें कामयाब नहीं होंगी। सिसोदिया के अलावा आप विधायक सौरभ भारद्वाज का कहना है कि ऐसे लोग नामांकन करने पहुंचे हैं जिनके पास पेपर नहीं है, दस प्रस्ताव तक नहीं है। ये लोग केजरीवाल को नामांकन नहीं करने दे रहे, BJP इन लोगों के पीछे है। इससे पहले इन लोगों ने हंगामा भी किया था।
और जबकि मैं तो एसी फिफ्टी, मेरी तो कॉन्स्टिट्यूएंसी ही दूसरी है, तो भी उन्होंने कहा नहीं ये कैसे जा रहे हैं, और आरओ कह रहे हैं कि ये दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के हैं, आप तो मुख्यमंत्री वाली कॉन्स्टिट्यूएंसी का वेट करें, नहीं ये भी नहीं जाएंगे।
हालांकि सौरभ भारद्वाज को जवाब देते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने लिखा कि कोई बात नहीं, कुछ लोग पहली बार नामांकन भर रहे हैं, ऐसे में उनसे गलती हो जाती है, हमें इंतजार करना होगा। इंतजार करना मुझे अच्छा लगता है, वो भी परिवार का हिस्सा है। नई दिल्ली विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे अरविंद केजरीवाल के खिलाफ कांग्रेस के रोमेश सोबरवाल और BJP की ओर से सुनील यादव उम्मीदवार हैं। इसलिए दिल्ली की ये सीट काफी अहम है क्योंकि इस पर केजरीवाल खुद उम्मीदवार हैं। अरविंद केजरीवाल को नामांकन भरने के लिए टोकन नंबर 45 मिला। ऐसे में उन्हें पर्चा दाखिल करने के लिए लंबा इंतजार करना पड़ा। इससे पहले सोमवार को जब अरविंद केजरीवाल नामांकन दाखिल करने पहुंचे थे, तब भी समय की कमी के कारण उनका नामांकन टल गया था। अरविंद केजरीवाल नामांकन से पहले वाल्मीकि मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने भगवान का आशीर्वाद लिया। उसके बाद वो अपने समर्थकों के साथ नामांकन के लिए निकल पड़े। आज नामांकन की आखिरी तारीख थी। लगभग सभी पार्टियों के प्रत्याशियों ने नामांकन भर दिए हैं और चुनाव प्रचार में उतर चुके हैं। अब देखना यह होगा कि दिल्ली की जनता दिल्ली का सिंहासन किसे देती है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।